आज का पहला कोर्स आपका Linux कराएगा, Linux जो के एक operating system है, Windows से थोड़ा अलग रहता है, अगर आप लोग इसके बारे में और detail में जानना चाहते हो, तो इस कोर्स को कर सकते हो, कोर्स हिंदी में भी है, तो आपको समझने में भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली, ये कोर्स आपका दो दिन तक free रहने वाला है, पर आप लोग दो दिन का वेट ना करते हुए, जैसी वीडियो देख रहे हो, तुरंद के तुरंद कोर्स में एन्रोल कर लेना, कोर्स में एन्रोल करना बहुती ज्यादा simple है, एन्रोल करने के लिए आपको क्या करना है, नीचे description में जाना है, और वहाँ पर आपको ऐसी numbers देखने के लिए मिल जाएंगे, 1,2,3,4 करके, अब जैसे ये course पहले number पे है, तो आप लोग क्या करेंगे, पहले number के सामने जो link है, bit.ly का, blue color में होगा, उस पे click कर देना, जब उस पे click करोगे, तो आप लोग इस page तक आ जाओगे, और course आपको को फ्री में लेना चाते हो, तो सबसे पहला step तो यही रहता है, कि आपको वीडियो को time पर देखना होगा, और वीडियो को time पर देखने के लिए, आप लोगों का channel subscribe करना, साथ ही साथ bell icon press करना, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, तो ये दो काम सबसे पहले अभी कर लो, ताकि आप से future में आने वाले कोई भी course मिस ना हो, मैं रोजाना वीडियो डाल रहा हूँ, जहां पर आपको 20-40 course हर वीडियो मिल रहे हैं, तो बहुत ही ज़्यादा आपके काम आने वाले होते हैं, साथ ही साथ आपको certificate free में मिल जाएंगे, अब जैसा मैंने बताया, अगर आप वीडियो को time पर देखने होगे, और उसके बाद link पर click कर दोगे, तो यहां तक आने के बाद आपको यह course free देखने के लिए मिल जाएगा, इसके बाद आपको क्या करना है, enroll now का button मिलेगा, इसके पर click कर देना, इसके बाद आपको यहां पर login sign up करना है, जो आप जाओ तो Google, Facebook, यह Apple की help से भी बड़े ही आराम से कर सकते हैं, मेरा यहां पर already account है, फटा फट से login करके आपको आगे का, यानि certificate लेने तका complete process समझा देता हूँ, अब जैसी आप लोग course के अंदर enroll हो जाएंगे, आपके सामने इस तरीके का interface दिखना चालू हो जाएगा, जहा के topics आपके course के अंदर cover होने वाले हैं, सारा का सारा course content आपका video lectures की form में रहने वाला है, तो आपको समझने में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, क्योंकि Hindi language भी है, फिर भी आपको कोई दिक्कत आ रही है, कोई topics समझ ना रहा हो, कहीं पर doubt आ जाए, Q&A section है, जहाँ पर आप आप लोग जा करके आपने doubts वेगरा clear कर सकते हो, और सबसे important चीज़, जिसके लिए आप लोग कोई भी course करते हो, वो रहता है course का certificate, उसको लेने के लिए आपको overview section मार जाना है, नीचे scroll करोगे, तो आपको यहाँ पर certificates का section दिख जाएगा, जहाँ पर एक बटन भी दे रखा Udemy certificate नाम से, जैसी course complete करोगे, यानि सारे का सारे video lectures देखने के बाद, आपका यह बटन है Udemy certificate नाम का, यह unlock हो जाएगा, और इस पर click करके, आप लोग कुछ इस तरीके का certificate डाउनलोड करकोगे, यहाँ पर आपके course का नाम लिखा रहेगा, जो भी instructor रहेगी उनका नाम, यानि कितनी देर का वो course था वो यहाँ पर लिख्या आता है, और अगर आप यूग नहीं जानते होगे course कितनी देर का कैसे पता लगता है, तो वो चीज़ा आपको आगे वीडियो में बताने वाला हो, तो वीडियो complete देखा करो, तकि आपको कोई भी doubt ना राज है, पिर भी आप लोगों और कोई बोलता है कि certificate fake है, तो certificate number और certificate URL के help से बड़े ही आराम से certificates को verify करवाया जा सकता है, इन शौट काम के course है, और आप के काम के certificates में मिल रहे हैं, तो जब सब कुछ फाइदा आप ही का है, तो चैनल फटा फटा सब्सक्राइब कर लेना, और वीडियो अच् से free course और certificate से ले पाएं, हम चलते हैं जब तक अपने दूसरे number के course की तरफ, जो कि आपका Google AdWords Fundamental का certification exam रहने वाला है, अब एक बात बता देना चाता हूं, यहाँ पर आपको मैं, जो भी practice test रहते हैं, उनके अंदर आपको क्या होता, certificates नहीं मिलते हैं, हाला कि बाकि सभी courses मे आपको certificates मिलेंगे, सिर्फ practice test को छोड़ करके, अब अगर आप लोग सिर्फ certification के लिए course कर रहे हैं, तो आप practice test को skip कर सकते हैं, पर मैं तापको यह recommend करूँगा, अगर आप लोग इनकी main exams, जैसे की Google AdWords का exam देने वाले हो, तो definitely course कर ले ना, आप इसने main exam में और जदा better perform कर प सबसे पहली लाइन में आपको मिल जाएगा practice test, अगर आप practice test लिखा हुआ है, यानि practice test है, और इसके अंदर certificate नहीं मिलेगा, तो यहां से आप पता लगा सकते हैं, कौन से course में certificate मिलेगा, और कौन से में नहीं मिलेगा, नहीं कौन सा course practice test रहने वाले है, तो सारे doubts आपके clear हो के उपर अलग-अलग test आता है, तो वो चीज़ा आप यहां से दे सकते हो, practice test आपको मिल जाएगा, fourth course यह भी आप है practice test ही रहने वाला है, जो की business operations के लिए प्रोडक्शन और inventory management के लिए, जो भी लोग इस field से हैं, वो लोग यह वाला practice test दे सकते हैं, और अभी knowledge को improve और test कर सक नेक्स आप का फिफ्ट नमर कोर्स, authority marketing का रहेगा, यानि marketing status रगला कैसे करनी है, वो सारी चीज़े आपको इस course के अंदर बताई जाएंगी, course free आपका रहने वाला 33 निट का यह course यानि आदे घंटे में course खतम हो जाएगा, plus certificate बगारा सारी चीज़े मिल जाएगी, अब जैस के बाखे रिटेल से इंचे स्क्रॉल करकर चेक कर सकते हो, जैसे course के अंदर क्या का पढ़ाया जाएगा, वो आप बच्वी लंड में दिख जाएगा, course आने से पहले क्या का चीज़े आनी चीज़े, course requirement में पता चल जाएगा, course का description में जानना चाहते हो, यहां से पढ़ सकत पर ध्यान रहे, course भी एक limited time period के लिए free हो रखा है, तो अगर आप course को free में लेना चाहते हो, तो वीडियो को time पे देखो, और वीडियो time पे देखने के लिए, channel subscribe करना और बहले किन ट्रेस करना बहुत ही जादा जरूरी है, अभी तक नहीं गया, तो अभी भी मौकाय फटा पर से कर दो, वरना आने वाले course भी हाथ से निकल जाएंगे, और अगर आप से कोई course छूट रहा है, मालने लिए आप लोग वीडियो लेट देख रहे हो थोड़ा सा, और यहां पे कुछ price आजाता है, 400 रुपे, 500 रुपे, 1000 रुपे, कुछ price आजाता है, और आपको फिर भ मुझे पता चल जाएगा, आप से इस वाले वीडियो में इस वाले दिन यह वाला course जो था मिस हो गया है, अब जैसी वे course next time free होगा, मैं वहां पे आपको अपनी comments के तुरू search कर सकता हूँ, और notify करके बता दूँगा, जिस भी course के लिए आपने request किया था, वो course अब वापस स free हो गया है, अब आप इसको free में enroll कर सकते हैं, in case आपको remind करवाना भूल जाता हूँ, तो आप लोगों की responsibility बनती है, आप लोग regularly वीडियो देखो, time पे देखो, जो भी course repeat होने वाला होता है, एक से दो हफते के अंदर, maximum to maximum 3 हफते में definitely repeat हो जाता है, अगर आप वीडियो को time पे देखोगे, रोजा ना, तो definitely आपको course free मिल जाएगा, और वीडियो को time पे देखने के लिए, चैनल सब्सक्राइब करना बहुत ही जादा जरूरी step रहता है, तो कि अगर वीडियो लेट देखोगे, तब तक course expire हो जाएगा, और वीडियो देखने का, ना देखने का कोई फाइदार नहीं होने वाला, और फिर भी अगर आपको बहुत अर्जेंटली course है और आप सिर्फ course content से मतला बहुत से मतला नहीं है, तो उसके लिए एक और solution है, आप लोग मुझे मेरे WhatsApp, Facebook और Telegram गुरूप से, वहां पे contact कर सकते हो, उन सभी के links आपको नीचे description में देखने क के लिए मिल जाएंगे, जहांपे मैं आपको course content भी दे दूँगा, प्रीमें, सासथ, वेबिनार, इंटर्शिप जैसे important updates आपको मिलती रहती है, हम चलते हैं जब तक अपने 6th नमर के course की तरह, numbering आपको पर समझ आई गई होगी, और course में कैसे enroll करना है, प्लस certificate कैसे लेना ह सारी चीज़ आपको वीडियो के अंदर मिल जाएंगे, यह आपका supply chain professional का एक practice test यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, दो practice test का सेट हैं, जिससे आप अपने knowledge test कर सकते हैं, next course यह भी आपका driving license तो अबर practice test देखने के लिए मिल जाएगा, next आपका जो eight number का course है, gratitude course मिलेग तो यहाँ पर आपको course देखने के लिए मिल जाएगा, तो यहाँ पर ऐसा नहीं कि सिर्फ आपके tech यह, non-tech वाले courses है, यहाँ आपको हर topic पर course देखने के मिल जाता है, तो कि Udemy पर बहुत जादा ही courses है, around 12,000,000 courses इस समय live हैं, जिनको आप कर सकते हो, और उसमें सभी रोजा Microsoft servers के बारे में जानना चाहते हैं, operating systems के बारे में, वो लोग इस course को कर सकते हैं, यह इसका part 2 है, और यह course को पहले भी काफी बार free में ला चुका हूँ, जिसा बता भी चुका हूँ मैं, जो भी course free होता है, मैं वीडियो में add कर देता हूँ, तो कोई course शूट रहा हो, तो आने KD modeling बगारा करना चाहते हैं, game development सीखना चाहते हैं, blender की health से आप लोगों सारी चीज़े कर पाऊँगे, बहुत भी अच्छा software है, animation बगारे में बहुत ज्यादा use हो रहा है, तो आप लोग भी सीखना चाहते हो, 23 hours से भी उपर का course रहने वाला है, जिसा आप Android कर सकते हो, अभ सारी details आपको इस course के अंदर मिल जाएगी, next course आपका niche website का मिलेगा, अगर आप लोग web developer हो, website बेगरा बनाती हो, तो definitely course कर लेना, wordpress की help से आपको web designing course के अंदर बताई जाएगी, और आपको website कैसे beautiful करना है, उस सारी details आपको इस course के अंदर मिल जाएगी, 14th number का आपका जो course रह ज़्यादा का है, आप लोग इसको ले सकते हो यहाँ पर, और जो instructor है बहुत ज़्यादा अच्छी है, आप लोग इससा definitely course कर सकते हो, क्योंकि course free भी है, और certificate भी मिल जाएगा, 15th number course, online course की रशन करेगा, अब जैसे Udemy पर यह course बनते हैं, और बेचे जाते हैं, अगर आप ल 17th course आपको local SEO का रहने वाला, जो की 2021 का latest course भी रहेगा, 17th number course OBS Studio का रहेगा, अब जिन लोगो नहीं पता है, OBS Studio क्या है, बता दू यहाँ पर, एक software है, लाइव streaming में यूज होता है, अगर आप लोग भी game streaming करना चाते हो, या YouTube पे streaming करना चाते हो, तो यहाँ आप इस software को थू हो जाएगा आपका इस course को करने के बाद, जो कि सिर्फ धाई घंटे का course रहने वाला है, 18th number का आपका जो course है, Atlantis conclusions का रहने वाला है, जो कि project management में आपका यूज होता है, next course आपका ultrasonic testing का आपका course रहने वाला है, जो कि 19th number का आपका हमारा आज का अगला और आखरी course रहने व जरूरी है, तकि नहीं लोग है, तो वीडियो मिस हो जागा है, लेट देखो गए, तो कोई फाइदा नहीं होगा, इसलिए बार बार कहा था, चैनल सब्सक्राइब कर लो, अभी तक नहीं जया है, तो अभी time है, कर लो, और वीडियो अच्छा लगा हो, तो लाइक कर देना और भी लोगों को जरूर शेर करना, तकि बाकि लोग आपने मन चाहे कोर्स को प्रीमें ले पाएं, और अगर आपको कोई दूसरा कोर्स चाहिए हो, या किसी दूसर टॉपिक पर वीडियो बनवानी हो, तो कमेंट करके बता देना, नेक्स्ट वीडियो आपको उसी टॉप तब तक के लिए टाटा बाई बाई